आखो से आखे मिले गौर फर्माईएगा इर्शाद इर्शाद आखो से आखे मिले तो उसे आखे चार कहते हैं और खाने के बाद मुझे गैस निकले तो उसे ड़कार कहते हैं खेतों में जो दिया जाए उसे खात कहते हैं और गैस अगर मुझे जगा कही और से निकले तो उसे पाद कहते हैं वाबा महराज वाबा मजा क्या वाबा भाईया चुट्टें सही बताएं तुमसे बड़िया शायर हमने आज तक नहीं देखा ये शायर हैंya जesesर निया जो खुद को शायर बोलते हैं इतनी गंदीक इंदी शायरी तो और से शुना आ जाहें तो कान बंद कर लेँ हम कान नी बंद करनगे तुम अपनी शायरी बंद कर लेँ नहीं किये तो, एक लात बरतेंगे अभी शायरी तो क्या कभीता सुनान के लाइक नहीं बाचुगे? अरे भाईया जबी इतने बढ़िया बढ़िया शायरी सुना आरे तो काई तो खरें अबीच में? ये कोई शायरी है? ना कोई भाबना है और ना ही कोई आर्थ? पर लाइने तो मिल रहे हैं ना? बेटा सिर्फ लाइने मिलने से शायरी नहीं बन जाती है? शायरी बनती है शब्द और भाबनाओं के मिलांच से? हाँ तो तो तुमको अच्छा मिला लेते हो? ये बिगाड लेते हैं बेटा सुनो, हाँ बताओ ये जो तुम दो लाइने मिला के घुत को शायर समझ रहे हो ना? हाँ ये हम दूसरी ख़्चा में करते थे हम अपने क्लास के इतना बढ़िया शायर थे पुरी क्लास हमको शायर शायर बोला करते था शायर शायर नहीं सुर सुर बोला होगा